नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren एक बार फिर झारखंड की कमान संभालेंगे। जी हां, आज ही उन्हें इंडिया गठबंधन की ओर से विधायक दल का नेता सर्वसम्मति से चुन लिया गया। मौजूदा मुख्यमंत्री champai soren समन्वय समिति के अध्यक्ष होंगे। तो कहा जा रहा है कि जल्दी ही इसकी औपचारिक घोषणा भी होगी कि Hemant Soren मुख्यमंत्री बनेंगे और झारखंड की कमान संभालेंगे। उन्हें क्यों हटाया गया था, ये तमाम बातें आप जानते ही हैं। लेकिन आने वाले विधानसभा चुनाव पर, यानी कि झारखंड के विधानसभा चुनाव पर इसका क्या कुछ असर पड़ेगा, ये हम समझते हैं सीनियर जर्नलिस्ट संतोष कुमार जी से। संतोष जी, एक बार फिर Hemant Soren को विधायक दल का नेता चुन लिया गया, कैसे देखते हैं, क्या कुछ बदलेगा झारखंड की सियासत में?
देखिए, ये तो होना ही था। वो तो एक कहा जाए राजनीतिक साजिश के तहत उन्हें जेल भेजा गया था। मतलब झारखंड लोकसभा चुनाव से पहले झारखंड में ज़्यादा से ज़्यादा सीट जीतने की राजनीति, रणनीति और शिबू, चूँकि झारखंड में शिबू सोरेन गुरु जी के नाम से फेमस है और उनके पुत्र हैं Hemant Soren, और उनका दबदबा झारखंड में आदिवासियों में बहुत ज़्यादा है और लोग उनको अपना आदर्श मानते हैं। तो एक रणनीति के तहत उनको जेल भेजा गया और सरकार पर कब्जा जमाने की कवायद थी, लेकिन उसमें सफलता नहीं मिल पाई एनडीए को और उन्होंने champai soren को मुख्यमंत्री बनाया गया। इनके पहले गिरफ्तारी की कवायद थी, गिरफ्तार करके जेल में डालने की, कई लगभग दो वर्षों से ये चल रहा था प्रयास, लेकिन अंत में केंद्र सरकार ने उन्हें भेजा सीबीआई, ईडी सबके माध्यम से, लेकिन कोर्ट के माध्यम से अब उनको जमानत मिल गई है और कोर्ट ने कहा है कि पर्याप्त साक्ष्य नहीं है, तो उनको अब बेल, बेल मिल गया है, तो अब फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे और नवंबर में विधानसभा चुनाव होने हैं झारखंड के अक्टूबर में। तो इसी झारखंड चुनाव को देखते हुए उन्होंने उन्होंने मतलब एक मजबूरी है राजनीति कि उनको अपना कमान संभालना पड़ेगा, पार्टी का कमान और इंडिया गठबंधन का कमान, क्योंकि वो जितना अच्छा से संभाल सकते हैं उतना champai soren नहीं संभाल सकते थे। उनके जेल में रहने के कारण उनकी पत्नी ने कमान संभाली थी। और अभी जैसे अब विधानसभा चुनाव होने जा रहा है, होगा अक्टूबर में, तो अक्टूबर में विधानसभा चुनाव होंगे तो वहाँ उनको निश्चित तौर पर सफलता मिलेगी और इंडिया गठबंधन एक मजबूती के साथ चुनाव लड़ेगा। तो मुझे लगता है कि इंडिया और एनडीए का मुकाबला होगा, उसमें इनको सिंपैथी मिलेगी, सहानुभूति वोट मिलेगा इनको, चूँकि जेल में डाला गया और जेल में रख नहीं पाए, कोई साक्ष्य नहीं, सज़ा नहीं हो पाई, तो इनको सहानुभूति मिलेगा। और कुल मिलाकर देखा जाए तो एक प्रकार से भाजपा को फिर से Hemant Soren शिकस्त दे सकेंगे।
जी जी जी।
और Hemant Soren के नेतृत्व में कांग्रेस, rjd सभी इंडिया गठबंधन के दल मिलकर के चुनाव लड़ेंगे और इसका फायदा निश्चित तौर पर मिलेगा।
जिस जिस तरह से झारखंड हाई कोर्ट ने जमानत देते वक्त Hemant Soren को टिप्पणी की कि ये ऐसा लगता है कि ये जानबूझकर और इनके खिलाफ साक्ष्य नहीं है कोई पर्याप्त कि इन्हें अंदर रखा जाए, जेल के अंदर रखा जाए, बेल नहीं दिया जाए, और ईडी को फटकार भी लगाई। तो ऐसे में जैसे कि आप कह रहे हैं कि सहानुभूति लहर का मिलेगा इनको, सहानुभूति मिलेगी। जिस तरह से लोकसभा चुनाव में पाँच सीटें जीत गई जो है इंडिया गठबंधन, तो विधानसभा चुनाव मतलब इससे पहले जो 2019 में हुआ था उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस रहेगा इंडिया गठबंधन का।
देखिए, निश्चित तौर पर चूँकि Hemant Soren बाहर आ गए हैं तो उनकी रणनीति अलग होगी और निश्चित तौर पर फ़ायदा मिल सकता है। और देखिए, उन्होंने ये जो झारखंड हाई कोर्ट ने जो टिप्पणी की है, तो उन्होंने पहले भी, चूँकि Hemant Soren ने विधानसभा में भी कहा था और बाहर भी कहा था कि मेरे नाम से कोई ज़मीन रजिस्ट्री नहीं है पिछले 35 वर्षों में। अगर कोई ज़मीन रजिस्ट्री हुई है तो कोई प्रूफ दिखा दे, मेरे नाम से एक भी ज़मीन रजिस्ट्री नहीं हुई है। अगर मेरे नाम से ज़मीन है, मेरे परिवार के नाम से भी नहीं हुई है, उन्होंने यहाँ तक कहा था। तो उन्होंने तो सदन में घोषणा कहा था कि मैं सब, अगर कोई प्रूफ दे दे, सीबीआईडी जो भी है सब, लेकिन कहाँ प्रूफ तो सार्वजनिक नहीं हो सका। नहीं तो अगर कोई प्रूफ रहता तो मीडिया में वो सारा प्रूफ दिखाया जाता। जिस प्रकार से मीडिया का अभी पक्षपातपूर्ण निर्णय हो गया, पक्षपात करने लगी है मीडिया, जिस तरह से दलितों, पिछड़ों, आदिवासी भाइयों के साथ जिस तरह से भेदभाव होता है, तो मीडिया का तो भेदभाव नज़र आता है। तो कोई भी साक्ष्य मीडिया भी नहीं दे पाई, बस हवा में बातें हुई। तो यही नतीजा हुआ कि न मीडिया दे पाई, न सीबीआई, ईडी, कोई भी साक्ष्य वहाँ न्यायालय में नहीं दे पाया, जिसके कारण न्याय न्यायपालिका ने कहा कि भाई पर्याप्त साक्ष्य नहीं है, जिसके कारण इनको बेल दिया जा रहा है, और साक्ष्य है तो दे। इतने दिनों में कोई साक्ष्य नहीं दे पाई, जबकि जमीन मीडिया में आया कि भाई इन्होंने ये ज़मीन लिखाया, इतना ज़मीन सेना का ज़मीन लिखा लिया, तो ये ज़मीन लिखा लिया, लेकिन कोई साक्ष्य नहीं। उन्होंने पहले सदन भी बोला था। तो बगैर साक्ष्य के एक परेशान करने की, एक वोट की राजनीति की चुनाव प्रभावित करने के लिए एक रणनीति के तहत सरकारी संस्थाओं का दुरुपयोग हो ही रहा है, तो जग जाहिर है, सब लोग देख रहे हैं। तो वो सरकारी संस्थाओं का दुरुपयोग करके आप देखिए, अब केजरीवाल को वहाँ जेल में डाले हुए हैं, यहाँ Hemant Soren को डाल दिए थे, अब tejashwi yadav को डालने की तैयारी चल रही है। तो ये राजनीति है, राजनीति के तहत, पॉलिटिकल स्टंट के तहत गिरफ्तारी, सीबीआई, ईडी किया जा रहा है। आप देख लीजिए ना, पिछले दस वर्षों में tejashwi yadav यहाँ कितने बार सीबीआई ईडी का छापा पड़ा, लेकिन कहाँ अभी तक कुछ निकला।
Hemant Soren को जेल में रखने का मकसद था कि झारखंड की सत्ता पर कब्जा जमाना अब जिस तरह से वो बाहर आ गए हैं और एक बार फिर वो झारखंड की कमान संभालने की तैयारी में हैं, ये मौजूदा सरकार मोदी जी की सरकार के लिए बहुत बड़ा झटका है। दूसरी बात, जो bjp के नेता हैं झारखंड में babulal marandi, क्या वे फूके हुए कारतूस हैं?
देखिए, राजनीति में कोई फूके हुए कारतूस नहीं होते हैं, सबका समय होता है, गठबंधन आता है, गठबंधन धर्म आता है, सब। आप देख लीजिए ना भाई, मोदी जी लग रहा था कि 400 सीट लाएंगे, लोग बोलता था यही आनी है, स्थिति क्या हो गई, 240 पर अटक गए, अपने हारते हारते बचे। तो राजनीति में ना तो कोई फूका हुआ कारतूस होता है और ना ही कोई तोप होता है, समय का चक्र होता है, जनता जिसके साथ होती है वही। मतलब आप देखिए ना भाई, nitish kumar 94 में चुनाव लड़े, 95 में तो 7 सीट जीते, तो फिर rjd तरफ जा रहे थे, लेकिन फिर भाजपा उनको मिला ली, भाजपा के साथ आए तो फिर उनको सफलता मिलते चली गई, धीरे धीरे मिलते चली गई। आप बिहार में लीजिए, पिछले बार rjd का 0 सीट था, लेकिन इस बार इंडिया गठबंधन 1 सीट जीती थी, इस बार इंडिया गठबंधन 9-10 सीट पर आ गई। तो समय के साथ बदलते रहता है, जनता कभी किसी को अर्श पर लाती है तो किसी को फर्श पर लाती है, सब कुछ जनता मालिक है, जनता चाहती है वही होता है। तो जनता ने भाई अर्श पर बहुत को पहुंचा लाया और बहुत को फर्श पर पहुंचा दिया। तो ये राजनीति है। तो झारखंड में अभी Hemant Soren, मुझे लगता है कि उनका अभी अच्छा चल रहा है ग्राफ और अच्छा उनको फ़ायदा निश्चित तौर पर मिलेगा इसका।
संतोष जी, जिस तरह से 2019 के लोकसभा चुनाव में झारखंड में bjp को अपार सफलता मिली, लेकिन कुछ ही महीने बाद जब विधानसभा के चुनाव हुए तो उसे मुंह की खानी पड़ी, रघुवर दास सरकार को जानी पड़ी, खुद रघुवर दास को अपना सीट गंवानी पड़ी। अब जब 2024 के लोकसभा चुनाव हुए हैं और इसमें बेहतर परफॉर्मेंस किया है इंडिया गठबंधन के लोगों ने, तो क्या लगता है कि जो नतीजे होंगे 2024 के लास्ट में, जो नवंबर में चुनाव होंगे झारखंड में, पहले से बेहतर होंगे?
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर झारखंड का जो चुनाव होगा तो उसमें इंडिया गठबंधन निश्चित तौर पर बेहतर करेगा। मुझे जो लग रहा है, जो स्थिति वहाँ बनी है, जो लोकसभा चुनाव में जो स्थिति बनी है, तो विधानसभा चुनाव में और भी बेहतर स्थिति होगी और इंडिया गठबंधन निश्चित तौर पर मजबूत बनेगा। क्योंकि शिबू, Hemant Soren को जेल में डालकर भाजपा ने आत्मघाती कदम उठाया है और विधानसभा चुनाव में निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलेगा।
तो झारखंड में bjp ने आत्मघाती कदम उठाया, खुदकुशी करने वाला फैसला लिया। Hemant Soren को जेल में डालकर उसने अपनी पूरी नैया डुबा दी। अब Hemant Soren एक बार फिर झारखंड की कमान संभालने वाले हैं। Hemant Soren को न सिर्फ झारखंड की जनता की सहानुभूति मिलेगी, बल्कि जिस तरह से लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन ने परफॉर्मेंस दिया है, उससे यही उम्मीद की जा रही है कि झारखंड विधानसभा चुनाव में भी इंडिया गठबंधन को भारी बहुमत मिलेगा और झारखंड में bjp के नेता babulal marandi, जिनसे bjp को बहुत उम्मीद थी, लोकसभा नतीजे ये बताते हैं कि वो बहुत कुछ नहीं कर पाएंगे। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण सुझाव और विचार ज़रूर दें। धन्यवाद।